नमस्कार दोस्तों, gate mantra में बहुत स्वागत है आपका। चलिए तो इससे पिछले वीडियो में हम thermal stresses को डिस्कस कर चुके हैं। Now we comes to the partial restriction और partial expansion of the rod. ठीक है, मतलब मेरा जो रॉड है वो पार्शियली क्या कर सकता है, एक्सपांड कर सकता है। Then उसको हम क्या करेंगे, रेस्ट्रिक्ट करेंगे। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पर ये डायग्राम देख रहे हैं आप, तो ये भी मेरा एक फिक्स साइड है और इधर एक मेरा ये रॉड है। ठीक है, अब इस रॉड पे लेट से मैंने क्या कुछ टेम्परेचर इंक्रीज़ किया, तो टेम्परेचर इंक्रीज़ करने से क्या होगा, वो एक्सपांड होगा। तो मैंने बोल दिया कि ये साइड जो है, ये वाले इस साइड को मैंने थोड़ा सा उससे दूर रखा है, मतलब वो अब क्या कर सकता है, फ्रीली एक्सपांड कर सकता है। ठीक है, तो लेट से मैंने कि डेल्टा उसमें क्या दे दिया, फ्री एक्सपांशन वहाँ पॉसिबल है। ठीक है, कितना, डेल्टा का, ठीक है, सॉरी लेमड़ा का। ठीक है, तो ये लेमड़ा का फ्री एक्सपांशन उसमें पॉसिबल है। तो जैसे ही वो लेमड़ा तक पहुंचेगा, लेमड़ा के पहुंचने के बाद फिर उस पर कौन सी ये आरबी और आरए जो लोड है वो लगना शुरू होंगे। क्लियर है? ठीक, समझते हैं। तो I think ये Concept समझ में आया होगा आपको कि जो मेरा डेल्टा है वो डेल्टा तक मेरा रॉड यदि मैं टेम्परेचर बढ़ाऊं भी तो उसमें कोई स्ट्रेस डेवलप नहीं होगा, लेकिन जैसे ही वो डेल्टा तक पहुंचा और डेल्टा से जैसे ही मैंने कुछ टेम्परेचर भी इंक्रीज़ किया तो उसमें स्ट्रेस डेवलप होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो लिखा है मैंने वही लिखा है कि delta of thermal is less than of lambda. यदि मान लो ये थ्री एम एम है और आपने इतना टेम्परेचर बढ़ाया कि वो दो एम एम ही एक्सपांड कर सकता है, ठीक है, तो उसमें कोई उस समय स्ट्रेस डेवलप नहीं होगा। लेकिन यदि डेल्टा ऑफ थर्मल मतलब दो एम एम का गैप दिया था आपने, वो एक्सपांड हो गया साढ़े तीन एम एम, चार एम एम हो गया, ठीक है, या तीन एम एम हो गया, तो दो एम एम तक कोई स्ट्रेस नहीं था, लेकिन दो एम एम के बाद जैसे ही आपने टेम्परेचर और बढ़ाया तो वो क्या करेगा, उस गैप को फील करने के बाद उस पर कंप्रेसिव स्ट्रेस लगाना शुरू करेगा। ठीक है, मतलब तब स्ट्रेस डेवलप होगी। ये बात समझ में आ रही है आपको? मतलब कब तक स्ट्रेस डेवलप नहीं होगी, जब तक वो इससे कम है, और जैसे ही उससे बड़ा हुआ कि आपका स्ट्रेस लगना शुरू। ठीक है, तो इस Concept को ध्यान रखिएगा क्योंकि it is also very important concept. 2016 में या 15 में इसी पर बेस्ड, अ, गेट में एक क्वेश्चन आया था और आईएएस में भी बहुत बार ऐसा क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, तो बी अवेयर अबाउट that कि क्या होता है ये Concept. ठीक है, तो हम क्या समझते हैं कि डेल्टा जो मेरा free expansion equals to delta of lambda equals to delta of thermal plus delta of reaction. ठीक है, रिएक्शन कब लगेगा, जब उस पर वो एक्सपांड हो जाएगा तब। ठीक है, तो ये एक्सपांशन, ये वाला एक्सपांशन इक्वल टू क्या, डेल्टा ऑफ थर्मल, मतलब ये फ्री एक्सपांशन हो गया, प्लस ये कब लगने लगेगा, जब ये क्रॉस कर जाएगा, तो minus R into L upon A into E. R क्या कौन सा हो जाएगा, जब जैसे ही उसको जाके टच करेगा वैसे ही उस पर रिएक्शन फोर्स लगने लग जाएगा। ये आर जो है वो रिएक्शन फोर्स है, that is L P L upon A E.
अब ये अपोजिट साइड लग रहा है इसलिए माइनस है, ठीक है, क्योंकि एक्सपांशन इधर हो रहा है और जो डेल्टा ऑफ थर्मल है, आ, मतलब जो उसका कंप्रेशन है वो अपोजिट साइड हो रहा है, ठीक है, तो ये इसलिए नेगेटिव हो गया, ठीक है। और यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, आर की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो क्या हो गया, ये, ये पूरी टर्म उठ के इधर आ गई और इसको डेल्टा लेमड़ा को उठा के इधर लेके आ जाओ, तो क्या हो गया, alpha delta T L minus lambda R L upon A उधर गया तो पॉजिटिव हो गया, इधर मल्टीप्लाई कर दो तो ए अपॉन एल, तो आर क्या हो जाएगा आपका, आर हो जाएगा delta lambda alpha lambda alpha delta T L minus lambda upon L A E. तो ये आपका क्या आ गया, रिएक्शन आ गया, ठीक है। ये जो आर ए और आर बी है ना, ये रिएक्शन आ गया, ठीक है। मतलब ये आपका अल्टीमेटली देखा जाए तो फोर्स अब डेवलप हुआ है, तो फोर्स की वजह से अब क्या डेवलप होगा, स्ट्रेस, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए। तो आगे क्या है, कुछ नहीं, अब इसी से मतलब यही अपना इतना सा Concept था कि जब इनको पार्शियल रेस्ट्रिक्शन दिया हो तो ये यूज़ करना है, ठीक है। आगे बात क्लियर समझ में। क्वेश्चन लेते हैं। मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन सिंपल ले रहा हूँ और इसी क्वेश्चन को आपको क्या करना है कि मैं इसको थोड़ा सा आपको पैरामीटर को चेंज करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि आपका एक कोई सर्कुलर रॉड है, ठीक है, और उसको दोनों तरफ से आपने क्या कर दिया, रेस्ट्रिक्ट कर दिया, ठीक है। मतलब इसमें स्ट्रेस शुरुआत से ही डेवलप होगा, कोई पार्शियल रेस्ट्रिक्शन इसमें मतलब partial expansion इसमें पॉसिबल नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं। तो अब हाँ, मुझे गिवन क्या है, एरिया गिवन है 20 सेंटीमीटर स्क्वायर, लेंथ गिवन है 10 मीटर का, डेल्टा टी दिया है 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। क्लाम्ड एंड है, मतलब दोनों को एंड को ही मैंने क्लाम्प कर दिया है, ठीक है। ई दिया है 200 गीगा पास्कल और अल्फा दिया है ten into ten to power minus six. तो आपको क्या बोल रहा है, थ्रस्ट निकालो। थ्रस्ट मतलब क्या, फोर्स, ऑब्वियस है, तो फोर्स निकालना है आपको। फोर्स मतलब क्या, जो अभी हमने formula देखा आर इक्वल्स टू, इससे पहले वाले के, इसमें आपने पहले वाले वीडियो में formula डिराइव किया था अपन ने कि R equals to alpha delta T into E into A. अच्छा, ये समझ नहीं आ रहा तो आप ये याद रखो कि भैया सिग्मा इक्वल्स टू क्या होता है, alpha delta T into E. अब ई क्या है मेरा, सिग्मा क्या है मेरा, आर अपॉन एरिया, तो यहाँ से एरिया इधर मल्टीप्लाई हो गया तो alpha delta T into E into A, ये formula यहाँ से आया, ठीक है। ये समझ आया आपको। तो यहाँ से सीधा क्या निकाल लेंगे, आर निकाल लेंगे, तो this is your, this is your thrust, ठीक है, मतलब जो फोर्स लग रहा है वो आ जाएगा। लेकिन if I wants to change the question, मतलब मैंने कुछ क्वेश्चन में चेंज किया, प्लीज़ आप इसके जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो मैंने क्या किया कि ये उठाकर यहाँ कहीं रख दिया, ठीक है, और मैंने कुछ अमाउंट में मतलब डेल्टा लेमड़ा प्रोवाइड कर दिया, मतलब लेमड़ा दे दिया मैंने लेट से थ्री एम एम का, ठीक है, या फोर एम एम रख दो आप, ठीक है, थ्री एम एम का रख दिया, ठीक है।
बाकी सारे पैरामीटर एज इट इज़ हैं, तो उस केस में जो आर है वो आर निकालना है आपको। क्लियर है? आपके पास formula है ये वाला, alpha delta T L minus lambda upon L into A into E, सब कुछ पता है। यहाँ पर नई चीज़ क्या आ गई, लेमड़ा, ठीक है। तो बस उस लेमड़ा की वैल्यू को वहाँ पर उठा के रखना है और आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें क्या आ रहा है आंसर, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या बोल रहा है कि लेंथ दिया है आपको वन मीटर का, डायामीटर दिया है आपको फिफ्टी एम एम का, और रिजिडिटी रिजिडली हेल्ड है, ठीक है। मतलब अपना जो ब्लॉक है वो दोनों के बीच में कोई पार्शियल एक्सपांशन या पार्शियल रेस्ट्रिक्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और टी वन दिया है fifty ten degree Celsius, sigma I, यहाँ पर एक नई चीज़ आ गई, ठीक है। ये आपको इस तरह का क्वेश्चन में, कंसेप्चुअल क्वेश्चन में इस तरह का बात बोल सकता है कि यहाँ पर क्या बोलते हैं, सिग्मा आई मतलब उसमें इनिशियल स्ट्रेसेस ऑलरेडी हैं, कितनी हैं, टेन मेगा पास्कल, वो भी कैसी, कंप्रेसिव, कंप्रेसिव मतलब नेगेटिव, ठीक है। अल्फा दिया है, टी एफ दस से उठा के टेम्परेचर कितना बढ़ा दिया, पंद्रह, मतलब कितना डिग्री टेम्परेचर चेंज हो रहा है, फाइव डिग्री सेल्सियस का चेंज हो रहा है, ठीक है। ई आ गया आपका टू हंड्रेड गीगा पास्कल, तो मुझे सिग्मा फाइनल बताओ। कुछ नहीं, बड़ा सिंपल है, सिग्मा फाइनल इक्वल टू क्या, सिग्मा इनिशियल, ये तो हमेशा रहेगा ही रहेगा, प्लस अब टेम्परेचर की वजह से कितना चेंज आ रहा है, तो कितना चेंज आएगा, सिग्मा थर्मल क्या होता है, alpha delta T into E into A, नहीं sorry alpha delta T E, ठीक है। तो अल्फा, अल्फा कितना भैया, ten into ten to the power six, delta T कितना चेंज हुआ, पाँच डिग्री सेल्सियस का, तो ये फाइव वो आ गया, ठीक है। फिर ई, ई की बात करें तो ये आ गया, ठीक है, और ये pi by four D square नहीं होगा, ठीक है। क्यों नहीं होगा, क्योंकि मुझे यहाँ पर क्या निकालना है, स्ट्रेस, ठीक है, ना कि ये, तो ये नहीं आएगा, ठीक है, दिस इज रॉन्ग। तो अल्फा डेल्टा टी ई, ठीक है, तो अल्फा हो गया, डेल्टा टी हो गया, ई हो गया, तो यहाँ से आप सिग्मा फाइनल निकाल सकते हैं। क्लियर है? तो इसका भी आंसर आप वेरीफाई करिएगा, बताइएगा क्या आ रहा है आंसर, ठीक है। तो जब आप इस तरह से करेंगे, ठीक है, मैं केवल यहाँ पर आपको प्रोसीजर दे रहा हूँ, ठीक है, प्रोसीजर में यदि कुछ डाउट है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है, नो डाउट, मैं उसको क्लियर करूँगा। आगे बात करते हैं, एक, एक और एग्जांपल ले रहे हैं कि हम क्या बोल रहे हैं कि टेन एम एम का एक स्टील रॉड है, उसका final temperature twenty degree T I initial temperature twenty degree Celsius है, फाइनल टेम्परेचर सिक्सटी डिग्री सेल्सियस है, ई दिया है, अल्फा दिया है, तो सिग्मा निकालो, sigma equal to alpha delta T into sigma equals to alpha delta T E L, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन में पार्शियल रेस्ट्रिक्शन गिवन है, ठीक है, कितना गिवन है, ये बोल रहा है कि आपका जो एक्सपांशन है, मतलब आपको यहाँ पर लेमड़ा की वैल्यू इस क्वेश्चन में यहाँ नहीं लिखा, ठीक है, तो लेमड़ा की जो वैल्यू है that is four M M आपको गिवन है, ठीक है, मतलब आप इतना फ्रीली एक्सपांड कर सकते हो, ठीक है। तो पहले मैं क्या निकाल लूँगा, change in length, delta equals to क्या हो जाएगा, alpha delta T into L, ठीक है, तो alpha delta T into L, तो अल्फा कितना है twelve into ten to power minus six, delta T कितना आया साठ में से बीस गया चालीस, इंटू एल, एल कितना है मेरा टेन, तो ये आ गया। तो कितना एम एम बोले four point eight M M, पर मुझे रेस्ट्रिक्शन मतलब फ्री एक्सपांशन कितने में हो सकता है फोर एम एम में, ठीक है। तो इस वाली वैल्यू को मुझे क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, four point eight minus four, तो कितना आ गया जीरो पॉइंट एट। अब जीरो पॉइंट एट के रेस्पेक्ट में मैं क्या निकाल लूँगा, स्ट्रेस, ठीक है। तो आप चाहें तो यहाँ पर जैसे मैंने किया है वैसे कर सकते हैं कि sigma equals to four point eight minus four, तो ये आपका केवल जीरो पॉइंट एट के लिए लग रहा है। फिर सिग्मा अल्फ़ा ये हो गया आपका क्या, देखो यहाँ पर formula देख लेते हैं अपन, तो अल्फ़ा डेल्टा टी एल ये आपने निकाल लिया, ठीक है, माइनस लेमड़ा कितना है फोर, ये आ गया। आगे क्या है A into E, area, area given है क्या क्वेश्चन में, एरिया नहीं है तो पर यूनिट एरिया मान लो, ठीक है, मतलब ठीक है, तो उसमें पर यूनिट एरिया मान लो। तो और ई दिया है अपने को टू हंड्रेड गीगा पास्कल, तो two hundred into ten to power three mega pascal में आ जाएगा। और नीचे ये जो ten to upon ten to the power three है, तो ये क्या है मेरा लेंथ, तो लेंथ यहाँ पर कितना दिया है आपको टेन मीटर है स्टील का, ठीक है, नॉट दिस, ठीक है, तो टेन मीटर आएगा वो, क्लियर है। तो ten into ten to the power three, तो ये आ गया आपका सिक्सटीन मेगा पास्कल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टेपर्ड बार के केस में बात कर लेते हैं कि यदि टेपर्ड बार हो और यदि वहाँ पर thermal expansion हो रहा है तो फिर उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो टेपर्ड बार के केस में ये हो जाएगा formula. देखो ये तो हमारा टेपर बार हो गया, इसको दोनों तरफ से क्या कर दिया हमने, रिस्ट्रिक्ट कर दिया। इधर का डायामीटर जो लार्जर है उसको बोल दिया डी वन, इधर का डायामीटर जो स्मॉलर है उसको बोल दिया डी टू। इसकी material property E, Young's modulus हो गया, अल्फा आपका थर्मल कोफिशिएंट हो गया, डेल्टा टी, टी जो बोल रहा है वो चेंज इन टेम्परेचर हो गया, ठीक है। तो फाइनली देखो यहाँ पर इस डायरेक्शन में को, कौन सा रिएक्शन लगेगा आर वन, और इस डायरेक्शन में कौन सा रिएक्शन लगेगा दैट इज आर टू, ठीक है। तो दोनों अपोजिट लग रहे हैं तो R one minus R two equal to, बीच में कोई लोड नहीं लग रहा है तो R one minus R two equal to zero, तो आर वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, R one equal to R two हो जाएगा, ठीक है। अब मेरे पास ये पता है मुझे कि डेल्टा इक्वल टू क्या होता है, alpha delta T into L, पर यहाँ पर दोनों ही तरफ से क्या है हमने उसको बांध के रखा है, मतलब दोनों ही तरफ से क्या है हमारी बाउंड्री बनी हुई है, तो हम उसको उसमें कोई भी एक्सपांशन नहीं होगा। तो डेल्टा टोटल कितना आ गया जीरो, तो delta of thermal plus delta of reaction, are you getting this. तो यहाँ पर थर्मल और रिएक्शन की वजह से दोनों आ गए। अब मुझे यहाँ पर निकालना क्या है, सिग्मा Maximum निकालना है, सिग्मा मिनिमम निकालना है और रिएक्शंस निकालना है, मतलब आर वन आर टू भी निकालना है, और सिग्मा Maximum कहाँ होगा, सिग्मा मिनिमम कहाँ होगा और रिएक्शन कहाँ होगा। अच्छा एक चीज़ समझ ही लेते हैं कि सिग्मा Maximum मतलब क्या, sigma equal to P upon area, ठीक है, तो जहाँ का डायामीटर कम वहाँ पर सिग्मा Maximum मिलेगा, मतलब डी टू पर मुझे सिग्मा Maximum मिलेगा, ऑब्वियस है। और डी वन का क्रॉस सेक्शन मतलब डायमीटर ज़्यादा है तो ऑब्वियस है वहाँ पर मुझे मिनिमम मिलेगा, क्योंकि जहाँ पर ज़्यादा एरिया वहाँ पर स्ट्रेस कम, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है ना। क्लियर है? तो आगे बात करते हैं। तो भैया यहाँ से पहले delta of total equal to this, तो sigma of delta of thermal plus delta of reaction, तो यहाँ से मैंने क्या निकाल लिया, आर वन का वैल्यू। क्योंकि डेल्टा ऑफ थर्मल क्या होता है, अल्फा डेल्टा टी एल, और ये कितना आ जाएगा, Tapered बार के लिए होता है four P L upon pi D one into D two into E. तो यहाँ पर पी रोल प्ले, पी का रोल कौन प्ले कर रहा है, आर वन, तो आर वन आ गया। अब वो अपोजिट साइड में, क्योंकि थर्मल की वजह से बाहर जाएगा और रिएक्शन की वजह से अंदर, तो इसलिए माइनस आ गया, ठीक है। तो आर वन की वैल्यू ये आ गई मेरे पास, क्लियर है। अब Maximum, Maximum कहाँ होगा मेरा, जहाँ पर मिनिमम डायामीटर है, तो pi by four D T D two square, तो इसको मैं डिवाइड कर दूँ किससे, पाई बाय, एक सेकेंड, इसको डिवाइड कर दूँ यदि मैं किससे, pi by four D two square से, तो ये डी टू स्क्वायर से ये, ये डी टू से ये डी टू कैंसिल हो गया, ये फोर उठ के ऊपर गया, ठीक है, तो फोर से ये फोर कैंसिल ही हो जाएगा, ये वाला फोर, ये वाला फोर कैंसिल ही हो जाएगा, तो फाइनली आपके पास आ जाएगा अल्फ़ा, और ये पाई से ये पाई भी कैंसिल हो जाएगा, तो alpha T D one E upon D two, ये डी टू बच जाएगा ना एक यहाँ पे, तो alpha T D one E upon D two, मतलब यदि मैं इसको सिंपली लिखूँ तो डी वन, अब ये मेरा Maximum स्ट्रेस आ गया, ठीक है। इसी तरह से मिनिमम में निकाल लूँगा, मिनिमम में किसको डिवाइड करूँगा, डी वन स्क्वायर को डिवाइड करूँगा, तो ये डी वन से एक डी वन से डी वन कैंसिल हो जाएगा, ये पाई से ये पाई कैंसिल हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा alpha D, alpha T D two E upon D one, ठीक है। अब Maximum और मिनिमम का यदि मुझे ratio निकालना है तो क्या, इसको इससे डिवाइड कर दो, अल्फ़ा से अल्फ़ा गया, टी से टी गया, ई से ई गया, देखो, और ये डी टू नीचे ही है, ये डी टू भी नीचे ही है, तो और ये डी वन ऊपर चले जाएगा, तो D one upon D two का होल स्क्वायर, ये मेरा क्या आ जाएगा, ratio आ जाएगा किसका, सिग्मा Maximum और सिग्मा मिनिमम का ratio आ जाएगा कि भैया कितना होगा। क्लियर है। आगे बात करते हैं कि भैया ये भी निकल गया तो ठीक, चलिए, तो यहाँ पर हमको जो चीज़ें निकालना थी वो सारी निकल गई, रिएक्शन निकल गया, सिग्मा Maximum निकल गया, सिग्मा मिनिमम निकल गया। चलिए तो एक क्वेश्चन देखते हैं कि बार्स इन यदि series हो और उसमें यदि thermal expansion हो रहा हो तो फिर क्या, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बार्स इन series है हमारी, दो बार हैं, एक का डायामीटर है फिफ्टी एम एम, दूसरे का डायामीटर है हंड्रेड एम एम, मतलब ये इसका डबल हो गया लगभग, ठीक है। तो और लेंथ दोनों का फाइव हंड्रेड एम एम दिया है, ये मेरा ए टू है, ये मेरा ए वन है, यहाँ पे रिएक्शन लग रहा है आर ए, यहाँ पर रिएक्शन लग रहा है आर सी, और बीच वाले पोर्शन को बी बोल दिया, ठीक है।
डेल्टा टी क्या हो रहा है, टेन, एट्टी डिग्री सेल्सियस कम हो रहा है, मतलब कम हो रहा है मतलब कौन सी स्ट्रेस डेवलप होगी, देखो अब कम हो रहा है मतलब ये सिकुड़ेगा, पर ये जो है बाउंड्री इसको सिकुड़ने नहीं देगी, मतलब कौन सी स्ट्रेस, टेंसाइल। क्लियर है, ठीक है, किसमें, बार में। समझ आ रही है बात? तो कब कंप्रेसिव होगी कब टेंसाइल होगी आपको समझ में आना चाहिए अब, ठीक है। अब A two equal to four A A one होगा, ये तो समझ में आता है अपने को, क्योंकि इसका डायामीटर क्या है, जस्ट उसका हाफ, ठीक है। ए टू जो है ये इसका डबल है, ठीक है, तो ऑब्वियस है ए टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, four times of A one, क्योंकि डी टू का स्क्वायर होता है। करके देखिएगा आप, ठीक है, कि A two equal to four A one कैसे आया, है ना। आगे बात करते हैं तो भैया R A equal to R C कैसे आया, देखो पहले आर ए इधर लग रहा है, आर सी इधर लग रहा है, बीच में कोई फोर्स लग नहीं रहा है, तो R A minus R A summation of F X equal to zero, R A minus R C equal to zero, तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका आर सी, ठीक है, ये आपका आ गया भैया ये, ठीक है। आगे बात करते हैं, फिर आर ए आर सी निकाल लिया। अब क्या करना है अपने को, क्योंकि थर्मल यहाँ पर दूरी तरह से दोनों तरफ से बाउंड्री लगी हुई है, तो कोई thermal expansion तो होगा ही नहीं, तो डेल्टा टी मतलब जो आएगा डेल्टा ऑफ ए सी बोलना चाहिए, वो क्या होगा, इक्वल टू जीरो। अब यहाँ पर दो बार है वो भी अलग-अलग, तो दोनों का अलग-अलग निकालेंगे अपन, ठीक है। तो देखो अल्फ़ा डे टी एल किसके लिए, फर्स्ट बार के लिए, मतलब ये वाले बार के लिए बात कर रहे हैं, इसी में, इसी में आपका आर ए लग रहा है, तो R A into L upon A one into E, ठीक है। अब दूसरे बार की बात कर रहा हूँ, तो इसमें क्या हो जाएगा, alpha T L for second bar minus R A, क्योंकि आर ए और आर सी तो इक्वल ही है, तो मेरे पास एक पैरामीटर में मैं चेंज कर दूँ इसलिए आर ए रख दिया, R A into L upon A two into E, ठीक है, ये आ गया। ए टू की जगह अपन क्या रख सकते हैं, फोर ए वन रख सकते हैं, हाँ या नहीं, ठीक है। तो मैंने क्या किया कि ए टू की जगह फोर ए वन रख दिया, ठीक है, देखते हैं करके। तो देखो alpha T L one alpha T L two, तो ये तो दोनों सेम ही है, क्योंकि अल्फ़ा भी सेम है दोनों के लिए, टेम्परेचर भी सेम है और लेंथ भी दोनों का सेम ही है, तो ये टू टाइम्स हो गया, ठीक है। ये इधर ही रहा, ये दोनों उठ के अपोजिट साइड चले गए, तो R A into L upon A one into E और one plus one upon four, one upon four कैसे आया, क्योंकि ए टू इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका फोर ए वन, तो जब दोनों उधर गए तो पॉजिटिव हो गए दोनों, ठीक है। R A L upon A one E common ले लिया, तो अंदर क्या बचा one plus one upon four, तो इसको सॉल्व किया तो कितना आएगा फाइव अपॉन फोर। तो जब आर ए निकालोगे तो ये इससे में इंटू हो जाएगा, तो टू अल्फ़ा टी और ये एल से ये वाले एल से ये सॉरी ये वाले एल से एक सेकंड कहाँ गया, हम्म, ठीक है, तो इस वाले एल से, ये वाले एल से ये वाला एल क्या हो गया, कैंसिल। तो बचा क्या मेरे पास, टू अल्फ़ा टी, ई और ए वन का मल्टीप्लाई इधर, तो E into A one into four upon five, तो ये मेरा क्या आ गया, आर ए आ गया। क्लियर है। अब आर ए आ गया तो ऑब्वियस है आपके पास आर सी भी आ गया। सारी वैल्यूज़ जो है गिवन है, अल्फ़ा की, टी की, ई की, ए वन की, उनको उठा के पुट कर दिया, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, आर ए का वैल्यू आ जाएगा। आर ए का वैल्यू आ गया तो आप क्या निकाल सकते हैं, sigma in bar A B, इस ए बी बार में आप सिग्मा स्ट्रेस जो डेवलप हो रहा है वो निकाल सकते हैं। इसी तरह से इस बार में जो स्ट्रेस डेवलप हो रहा है वो भी निकाल सकते हैं। ठीक है, तो ये आ गया मेरा सिग्मा ऑफ ए बी और ये आ गया टू मतलब सिग्मा ऑफ ए सी। ठीक है, आर ए और आर सी तो सेम ही है तो वही रहेगा, सिग्मा वन अपॉन फोर। देखो ये three zero seven point two आया कैलकुलेट करने पर, तो इसको ही फोर, फोर से डिवाइड कर दोगे तो ये आ जाएगा। ठीक है, एक चीज़ और क्वेश्चन में पूछी है कि डेल्टा बी कितना होगा, किससे, ए से। ठीक है, तो डेल्टा बी मतलब वो डेल्टा बी आगे शिफ्ट होगा या पीछे जाएगा, क्या होगा, ठीक है, उसको पूछ रहा है वो। ठीक है, तो मतलब मुझे केवल डेल्टा ए बी का ही बात करना है। ठीक है, तो delta A B equal to क्या, माइनस अल्फा डेल्टा टी, ये क्या आया, डेल्टा ऑफ थर्मल प्लस ये कौन सा आया, सिग्मा एल अपॉन ई, ये आया आपका ड्यू टू एक्शियल लोड, ठीक है, या ड्यू टू आर ए। ठीक है, तो डेल्टा ऑफ थर्मल क्या होता है, अल्फा डेल्टा टी एल होता है। इसी तरह से delta of, uh, due to due load क्या होता है, सिग्मा एल अपॉन ई होता है। ये दोनों की वैल्यू कैलकुलेट करो, अल्फा की डेल्टा टी एल निकाल चुके हैं अपन, सिग्मा एल अपॉन ई निकाल चुके हैं अपन, दोनों की वैल्यू उठा के रखी तो कितना आया, plus zero point two eight eight M M, किससे, ए से, ए से इधर इतना शिफ्ट हो जाएगा वो। ठीक है, मतलब zero point two eight eight M M इतना इधर शिफ्ट हो जाएगा। क्लियर है, तो ये मेरा आ गया सिग्मा, अ, डेल्टा ए बी। ठीक है, B from moves from right, मतलब बी जो है वो राइट की तरफ बढ़ जाएगा। ठीक है, मतलब ये वाला जो बी था ना यहाँ पे, ये वाला बी उठ के इधर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, कितना, zero point two eight M M. Clear है। चलिए, तो यहाँ पर ये पूरा पार्शियल रेस्ट्रिक्शन भी कंप्लीट होता है। Now we comes to the bars in parallel. चलो इसको नेक्स्ट लेक्चर में लेते हैं और इसके सारे फार्मूले, इसके Concept आप थोड़ा सा समझ के पढ़िएगा तो आई थिंक पूरा समझ में आ जाएगा। तो wish you all the best for your exam and thank you for watching my video and.